नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं Chandan Patel और देखिए आज मैं एक बार फिर से बात करने जा रहा हूं NAUKRI डॉट कॉम पे, जो कि बहुत ही बड़ी कंपनी है। ठीक है, अगर हम बात कर लें कि, अ, ऑनलाइन सर्विसेज में, ठीक है, तो ये बहुत ही बड़ी कंपनी है और इसको जो ख़रीदा है Info Edge ने ख़रीदा है। ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा NAUKRI डॉट कॉम को। ये लार्ज कैप स्टॉक है जो कि ऑनलाइन सर्विसेज में काम करती है, जैसे नौकरी जॉब देना वगैरह और बहुत ही सारी चीज़ें हैं। ये इसने इसका जो सबसे बड़ा इन्वेस्ट है वो पता है किसमें है? वो आप यहाँ पे देख लीजिए। आप यहाँ पे अगर ध्यान देंगे तो यहाँ पे देखिए 99 एकर्स, ठीक है, ऑनलाइन रेस्टोरेंट इसका है। और फिर उसके बाद इसका जो सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है वो इसमें है। ये देखिए जोमेटो में, जोमेटो में इसका सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है। ठीक है, तो ये भी कंपनी अच्छी है। तो आप यहाँ पे NAUKRI डॉट कॉम पे देखिए, मैं NAUKRI डॉट कॉम पे आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इस स्टॉक का अगर हम हाई की बात करें तो लगभग सात हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये का बावन वीक हाई है, जो कि अभी रिसेंट ही बना है। ठीक है, और इतना मार्केट गिरावट के बावजूद भी यहाँ पे अभी 92% का रिटर्न है, मतलब एक साल में 92% का रिटर्न है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इस स्टॉक की, तो देखिए इस स्टॉक की, अ, थोड़ा मैं चार्ट की बात करता हूँ कि ये स्टॉक कितना गिरावट में आ सकता है, मतलब अगर यहाँ से करेक्शन ये हो रहा है तो कितना करेक्शन हो सकता है, आप ये ध्यान दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए वीकली वाइज चार्ट लगाया है और मैं आपको यहाँ पे करेक्शन बताने वाला हूँ कि कितना करेक्शन हो सकता है। देखिए जो फर्स्ट करेक्शन है वो हो सकता है 6500 से लेके लगभग 6000 के रेंज तक, जो फर्स्ट करेक्शन है। ठीक है, अगर यहाँ पे इसने अगर नहीं सपोर्ट लिया तो जो दूसरा सपोर्ट का लेवल है वो लग है 5500 से 5000 तक का लेवल है। ठीक है, देखिए मैं आपको पैनिक नहीं कर रहा हूँ कि इतना मार्केट गिर सकता है, लेकिन अगर गिरता है तो अगर फर्स्ट यहाँ पे सपोर्ट अगर इसने नहीं लिया तो यहाँ पे दूसरा नंबर आता है। ठीक है, उसमें होता क्या है, देखिए दो बातें होती हैं। बहुत लोग बोलते हैं यार अगर मेरे को खरीदारी अगर करना हो तो मैं 5500 के लेवल पे खरीदारी करूँगा, यहाँ नहीं करूँगा। ठीक है, तो उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे इस स्टॉक में अगर आप छोटे इन्वेस्टर हैं, देखिए मैं ये एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, क्या है एग्जाम्पल, आपको अगर 100 शेयर खरीदने हैं तो उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा, अगर 200 शेयर खरीदने हैं उसके भी हिसाब से मैं बताऊंगा, अगर आपको 2 शेयर खरीदने हैं तो उसके हिसाब से मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं।
ठीक है, आप कैसे खरीदारी करें? अगर ये यहाँ पे करेक्शन होके ये 6500 का लेवल अगर टच करता है, यहाँ पे अगर ये सपोर्ट लेता है तो आप यहाँ पे एक शेयर ज़रूर खरीदें। अगर नहीं लेता है सपोर्ट तो भी आप यहाँ पे एक शेयर ज़रूर खरीदें। अगर ये यहाँ से इस लेवल के आसपास आए, आने की कोशिश करेगा, कौन सा लेवल? सेकंड इसका जो लेवल मैंने दिया है लगभग 5500 के आसपास, तो यहाँ तक अगर ये आता है तो आप अपना दूसरा खरीद लीजिए स्टॉक, ठीक है। अब वो एवरेज अगर कितना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एवरेज वो 6000 हो जाएगा, इतना ही होगा ना। तो ऐसा आप कर सकते हैं, यहाँ पे एक खरीदें, यहाँ पे आप दो और खरीद लें, तो आपका लगभग 5700 या 800 के लगभग रेंज में आएगा। तो उससे होगा क्या कि अगर ये यहाँ से स्टॉक रिवर्सल हो गया, मतलब भागना चालू कर दिया, तो आप एक शेयर खरीदे हो, आप प्रॉफिट में हो। आपको ये नहीं करना है कि नहीं मैं यहाँ पे आऊँगा तो मतलब ये स्टॉक यहाँ पे आएगा तो मैं ख़रीदूँगा, ऐसा तो नहीं रहेगा ना। मान लो अगर यहाँ पे नहीं पहुँचता है तो फिर आपको महंगे में ख़रीदना पड़ेगा, ये बात है ना। तो आप हमेशा ध्यान दीजिए, हमेशा एक एवरेज प्राइस में आप खरीदारी करें, मतलब जैसे स्टॉक गिरे वैसे वैसे आप खरीदारी करें, जैसे स्टॉक गिरते जाए वैसे वैसे क्वांटिटी आपकी बढ़, बढ़नी चाहिए, ये आप ध्यान दीजिएगा। सबसे ज़बरदस्त फार्मूला है स्टॉक मार्केट में पैसे कमाने का। जितना स्टॉक गिरता है, मतलब करेक्शन होता है, गिरता नहीं है, ठीक है। जो गिरने वाले स्टॉक में उसके ऊपर जल्दी वीडियो बनाता ही नहीं हूँ। जिस स्टॉक में अगर करेक्शन होता है वहाँ पे आप खरीदते जाइए, खरीदारी करते जाइए, और जितना आपका नीचे लेवल आएगा उतना आपका क्वांटिटी बढ़ते जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने वीकली चार्ट लगाया और यहाँ पे देखिए कितने वीक तक ये बॉक्स ट्रेडिंग किया, मतलब कभी ऊपर जाए कभी नीचे जाए, कभी ऊपर जाए, कभी नीचे जाए, कभी ऊपर जाए, फिर नीचे जाए, फिर फाइनली यहाँ पे इसने ये लेवल तोड़ के निकला है। कौन सा? ये लेवल तोड़ के ये निकला है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, अगर ये लेवल तोड़ के निकला है तो मेरे को लगता नहीं है कि यहाँ इस लेवल पे फिर स्टॉक आना चाहिए, ठीक है। अगर मार्केट में ज़्यादा गिरावट हुई, अगर मार्केट में ज़्यादा गिरावट हुई तो इस लेवल पे आने की कोशिश करेगा, बस इससे ज़्यादा गिरने वाला नहीं है ये स्टॉक, ठीक है। और ख़रीदारी कैसे करना है वो तो आपको मैंने बता दिया। अगर आप लॉन्ग टर्म के, मतलब आप अगर लंबे समय के लिए अगर इस स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त अच्छा रिटर्न मिलेगा, ठीक है। Okay, thank you friend.